Hello students, welcome to Shiv Shankar biology. Shiv Shankar biology में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था BCECE plus NEET exam 2021 के लिए मानव जनन से बहुत ही objective Question, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आज आपका दूसरा क्लास है, पिछले क्लास का वीडियो नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन पहला कहता है, अंडे के भीतर योक यानी पीतक की मात्रा एवं उसके वितरण में होने वाले परिवर्तन से क्या प्रभावित होगा? ऑप्शन ए विदलन का प्रतिरूप, ऑप्शन बी निषेचन, ऑप्शन सी जायगोट यानी युग्मनज, और ऑप्शन डी बनने वाले ब्लास्टोमियर की संख्या। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है विदलन का प्रतिरूप, तो ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से वह कौन सी एक चीज है जिसे पात्र निषेचन की विधि में फैलोपी नलिका में स्थानांतरित किया जाता है? ऑप्शन ए केवल भ्रूण जो आठ कोशिका अवस्था, अवस्था तक का हो, ऑप्शन बी युग्मनज अथवा आठ कोशिका अवस्था तक का आरंभिक भ्रूण, दोनों में से कोई भी, ऑप्शन सी बत्तीस कोशिका अवस्था का भ्रूण, ऑप्शन सी केवल जायगोट यानी युग्मनज। तो कहता कि कौन सा चीज है जिसे पात्र निषेचन की विधि में फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जाता है? तो फैलोपियन नलिका में स्थानांतरित किया जाता है, right answer option number A. उसके बाद अगला क्वेश्चन, सर्टोली कोशिका कहाँ पाई जाती है एवं वे क्या कार्य करती है? ऑप्शन ए अंडाशय में पाई जाती है तथा इसे प्रोजेस्टेरोन का स्रावण होता है। तो पहले बता दें कि अंडाशय में सर्टोली कोशिका नहीं पाया जाता, ये आपका गलत ऑप्शन हो गया। उसके बाद दूसरा का एड्रीनल कॉर्टेक्स अधिवृक्क वल्कुट में पाई जाती है तथा इसे एड्रीनल का स्रावण होता है। ऑप्शन सी शुक्रधार नलिकाओं में पाए जाते हैं तथा ये जनन कोशिकाओं को पोषण प्रदान करता है, ये सही है। सी नंबर जो ऑप्शन कहता है कि शुक्रधार नलिकाओं में पाया जाता है, हाँ शुक्राणु वाले नलिका में पाया जाता है और ये जनन कोशिकाओं को क्या करता है, पोषण प्रदान करता है। तो right answer option number C. उसके बाद अगला क्वेश्चन, वासा इफरेंसिया शुक्रवाहिकाएं नामक वाहिनियां कहाँ से कहाँ तक जाती है? ऑप्शन ए वृषण पलिकाओं से वृषण जालिका तक, ऑप्शन ए वृषण जालिका से वास डिफरेंशिया शुक्रवाहक तक, ऑप्शन सी वास डिफरेंशिया शुक्रवाहक से एपिडर्मिस तक, ऑप्शन डी एपिडर्मिस से मूत्रमार्ग तक। तो देखिए वास डिफरेंशिया जो होता है शुक्रवाहिकाएं, यह वाहिनी जो वृषण जालिका से लेकर के शुक्रवाहक तक फैला होता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन, मानव नरों के सक्रिय प्रद्रव्य में किन दो भरपूर की मात्रा होती है? ऑप्शन ए फ्रक्टोज तथा कैल्शियम, ऑप्शन बी ग्लूकोज तथा कैल्शियम, ऑप्शन सी डीएनए टेस्टोस्टेरोन और ऑप्शन डी राइबोज तथा पोटेशियम। तो सक्रिय प्रद्रव्य में जो पाया जाता है सबसे ज़्यादा मात्रा में फ्रक्टोज और कैल्शियम पाया जाता है। फ्रक्टोज शुक्राणु में ऊर्जा और कैल्शियम गति प्रदान करता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रसव क्रिया हेतु संकेतों का आना कहाँ से आरंभ होता है? ऑप्शन ए केवल अपरा से, ऑप्शन बी अपरा तथा पूर्ण विकसित गर्भ दोनों से, ऑप्शन सी माँ की पिट्यूटरी से निकलने नि, निकले ऑक्सीटोसिन से तथा ऑप्शन डी पूर्ण विकसित गर्भ से। देखिए प्रसव क्रिया हेतु संकेत का आना ही परिणाम जो होता है ना, तो प्रसव क्रिया हेतु संकेत का आना कहता आरंभ होता है यानी शुरू होता है, तो केवल अपरा से ही शुरू होता है। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है भ्रूण की प्रथम गतियां तथा उसके शीर्ष पर बालों का प्रकट होना गर्भावस्था के प्राय किस महीने में होते हैं? तो देखिए शीर्ष पर बाल यानी माथा पर बाल आता है पांचवा महीना में, ध्यान दीजिए पांचवा महीना माथा पर बाल आता है, सिर पर बाल आता है। लेकिन 24 सप्ताह के बाद पूरे छठा महीना में पूरे शरीर जितना शरीर शरीर पर बाल आ जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा शीर्ष पर बाल पांचवा महीना में, यानी ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है स्तनीय अंडाणु का दूसरा परिपक्वन विभाजन। ऑप्शन ए अंडोत्सर्ग के थोड़े से ही समय के बाद अंडाणु के फैलोपियन नलिका में प्रवेश करने से पहले ही हो जाता है। ऑप्शन बी तब तक नहीं होता जब तक कि उसमें कोई शुक्राणु प्रवेश नहीं कर जाता। ऑप्शन सी तब तक नहीं होता कि जब तक शुक्राणु का केंद्रक अंडाणु के केंद्रक से समेकित नहीं होता। ऑप्शन डी ग्राफियन पुटका में प्रथम परिपक्वन विभाजन के बाद होता है। तो कहता स्तनीय अंडाणु का जो दूसरा विभाजन होता है, प्रथम विभाजन और दूसरा विभाजन, तो दूसरा विभाजन जो होता है ना वो तब तक नहीं होता कि जब तक उसमें कोई शुक्राणु प्रवेश नहीं कर जाता, तब तक वह द्वितीय विभाजन परिपक्वन विभाजन नहीं होता है। तो right answer option number B. उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है मानव शुक्राणु के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? ऑप्शन ए एक्रोसोम में शंक्वाकार नुकीली संरचना होती है, बात सही है, होती है, जिसका उपयोग अंडे को भेदने में और उसके भीतर प्रवेश करने के लिए किया जाता है, जिससे निषेचन होता है, ये बात सही है। उसके बाद दूसरा का ऑप्शन कहता है एक्रोसोम में शुक्राणु लाइसिन अंडे के आवरण को घुला देती है, जिससे निषेचन की सुविधा हो जाती है। ऑप्शन सी में कहता है एक्रोसोम एक संवेदी संरचना का कार्य करता है, जिससे शुक्राणु अंडाणु की ओर आगे आगे बढ़ता है। ऑप्शन डी एक्रोसोम कोई खास कार्य नहीं करता है। तो देखिए मानव शुक्राणु के विषय में जो कहता है कि सत्य कथन है, तो ऑप्शन नंबर बी में आपको समझ में आया होगा, एक्रोसोम शुक्राणु लाइसिन के अंडे के आवरण को घुला देता है, जिससे निषेचन के लिए सुविधा हो जाती है। ये आपका सही हो जाएगा। क्यों होगा सही? अब आप कहिएगा कि सर पहला नंबर ऑप्शन ए भी बोले सही है, ऑप्शन बी भी बोले सही है, लेकिन जो सत्य कथन दोनों में ऑप्शन ए और बी में हो जाएगा ना, वो बी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्रोसोम जो होता है ना शुक्राणु का सबसे आगे वाला भाग होता है और नुकीला होता है, तो जब यह अंडाणु से संयोगन करने लगता है ना, तो उसके पहले यह एक्रोसोम टूट जाता है और टूट करके हाइड्रोलिटिक एंजाइम का स्रावण करता है। और यह काम करता है हाइड्रोलिटिन कि शुक्राणु के अंडे के आवरण को घुला देता है, लाइसिन के अंडे के आवरण को घुला देता है, जिससे निषेचन के लिए सुविधा हो जाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, फिलोपियन नलिका का कौन सा भाग अंडाशय के निकटतम होता है? ऑप्शन ए इस्थमस तन्योजी, ऑप्शन बी इन्फंडिबुलम कीपक, ऑप्शन सी सर्विक्स ग्रीवा और ऑप्शन डी एम्पुला तुम्बिका। तो देखिए फिलोपियन नलिका के अंडाशय के पास जो सबसे निकट भाग होता है ना, वो इन्फंडिबुलम होता है, जिसको बोलते हैं कीपक बोला जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, पूर्ण विकसित गर्भ तथा अपरा से निकले संकेतों से अंततः प्रसव हो जाता है, जिसके लिए किस जिसके लिए किसके विमोचन की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए अपरा से निकले रिलैक्सिन की, ऑप्शन बी अपरा से निकले एस्ट्रोजन की, ऑप्शन सी ऑक्सीटोसिन की, माता के पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि से जो निकलता है, ऑप्शन बी ऑक्सीटोसिन की माता जो गर्भ के पिट्यूटरी से निकलता है यानी पीयूष ग्रंथि से। तो कहता है पूर्ण विकसित गर्भ और अपरा से निकले संकेतों को अंततः प्रसव हो जाता है। समझिएगा बढ़िया से। तो अपरा से निकले संकेतों से अंततः प्रसव होता है। तो अपरा से निकले जो होता है ना, गर्भाशय जो संकुचित होता है, उसको इंजेक्शन रिफ्लेक्स कहते हैं। जो इंजेक्शन रिफ्लेक्स का काम होता है कि माता की पिट्यूटरी ग्रंथि ऑक्सीटोसिन से उसको प्रसव के रूप में स्थानांतरित कर देना। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होता है। तो स्टूडेंट्स ये था आपका Important Question मानव जनन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए।